पहली बात जो सुन्या जी ने कहा है उस खत में कि ये बैठक बुलाई गई है बिना बातचीत करके कोई मश्वरा नहीं हुआ है कोई वार्तालाप नहीं था अलग-अलग राजणीतिक गलों के साथ आचानक इंडिया पार्तियों की बैठक हो रही है मुंबई में और यहां से खबर आती है कि पांच दिनका विशेश-चतर बुलाया गया है कोई बात्चीत नहीं किसी को नहीं यह जानकारी नहीं थे हलाग कि जब विशेश-चतर होता है पिछले भी हुएं है विशेश सतर बात्चीत होती है और एक आम सहमती बनती है कि इस बारी मन माने अपने ही कि बल में एक तरफा निर्ने लिया गया कि पांच दिन का सतर होगा अठारा तारिक से कि दूसरी बात जब कभी विशेश सतर होता है कार्य सूची पहले ते की जाती है और कार्य सूची जो एजंडा है जो कार्य सूची है वो सभी पार्टियों से बात्चीत करके एक बार जैसा कि मैंने का सर्वसमती तो असंभव है पर एक आम सहमती बनाने की प्रयास होती है सरकार के ओर से पर यह पहली बार हो रहा है कि विशेश सतर बुलाया गया है और एजंडा कार्य सूची की जानकारी हमारे पास नहीं है और मत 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 बनाने की जानकारी है